एक निर्दाई नौक करदी कहाणी एक दिन पतरस ने येसू नू पुछया स्वामी जी मैं अपने पाई नू किन्नी वार माफ करां जदों ओ मेरे विरुद पाप करदा है की सात्तवार येसू ने उत्तर दिता सात्तवार नहीं पर सातदा सत्तर वार इस द्वारा असी जान दे हां के यिसु दा मतलब है कि हमेशा माफ करो तद यिसु ने कहाणी दसी यिसु ने कहा परमेशर दा राज एक राजे वर्गा है जो अपने नौकरन नल हिसाब करना चौंदा सी उस दा एक नौकर वड़ी रकम करीब दो लख रुपे दा करजदार सी जो लगपग एक साल दी कमाई सी जद के नौकर उदार वापिस नहीं कर सकदा सी राजे ने कहा पैसा वसूल करन लई इस व्यक्ती अते इस दे परिवार नू गुलाम करके वेच देओ नौकर ने राजे अग्गे गोड़े टेके अते किहा मेरे उत्ते दया करो मैं अपना सारा करज वापस कर देवांगा जिस दा मैं कर जाई हैं राजे नू नौकर ते तर्स आया उसने उस दा सारा करज माफ कर दिता अते उसनू छट दिता पर जदो नौकर राजे को नू बाहर चलया गया, ओ आपने नाल दे नौकर नू मिलया, जो उसदा करजाई सी, लगपाग चार महीने दी मजदूरी दी रकम सी नौकर ने अपने साथी नू फड़या अते उसनू केहा, मैंनू मेरा पैसा वापस कर साथी नौकर ने गुड़या पार होके किहा, किरपा करके मेरे उत्ते दया करो, अते मैं तो हड़ी सारी रकम वापस कर देवागा, जिसदा मैं कर जाई हाँ पर इस दी बजाए, नौकर ने अपने साथी नू जेल वेच बंद कर देता, जात्तक ओ कर्ज चुका ना देवे कोज दूसरे नौकरा ने सब देख्या जो होया सी, अते बहुत परिशान होए ओ राजे कोल गए अते उसनू सब कोज दस्या राजे ने उस नौकर नू बुलाया अते कहा, हे दुष्ट नौकर, मैं तैनू तेरा कर्ज माफ कीता, क्योंके तू बेंती कीती तैनू वी उससे तरा ही करना चाहीदा सी, राजा बहुत गुसे होया, अते उस दुष्ट नौकर नू जेल वेच सुट दिता, जद तक ओ अपना पूरा कर्ज वापस नहीं करदा तद यसु ने कहा, एसे तरा ही मेरा स्वर्गी पितावी तुहड़े हर एक नाल करेगा, अगर तुसी अपने पायानू दिलों माफ नहीं करदे